वहीं अनाज भी कर ले पैदा, वहीं पंडित का पुजारी बन जा मंदिर का, वहीं घंटा बजाता रही, क्या ज़रूरत है? ये जो हरकतें कर रहे हैं किसानों के साथ, इनका बुरा वक्त आने वाला मैं कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा। और कहीं किसान उग्र हो गया ना, कोई बचा नहीं पाएगा। ये फाइव स्टार सेवन स्टार जो होटल जैसे जो कार्यालय बना रखे हैं ना, इनका बाप कमा के नहीं गया। तू ज़्यादा अकलमंद है, ब्लैक एंड वाइट भूतनी के, आधे काले बाल आधे ब्लैक हैं, ये ये कहाँ से आए? अभी क्या कह रहा था आदिवासियों के लिए? इसकी मानसिकता ही गंदी है bharat के लिए। महिलाओं को तो एक वस्तु समझते हैं, कहते हैं ढोर गवार शूद्र पशु नारी ये सब ताड़ना के अधिकारी। मतलब जिस महिला के पेट से पैदा होते भूतनी को सही गाली देते हैं। ये तो निकलते ही वो नहीं था, एक बहड़ा सा कौन था? हाँ, कहता था मुझे राम आए, राम आए मुझे, मैं सुबह भोर में जा रहा था हनास के लिए, हमने लोटा लेके रामलला आए और मेरा लोटा पकड़ लिए और मुझे ले गए भोर में। तेरी आंखों में रोशनी नहीं आई, अंधा क्यों घूमता रहा? पिछवाड़ा धोते तो तेरी राइट लाइट जल जाती। और अब पड़ा है हॉस्पिटल में, और जो कहता है जो राम को नहीं बचता वो chamar है। भाई भूतनी के तू कौन है? तू नहीं है चमड़ी, तेरे नहीं है जगह जगह चमड़ी। हर आदमी chamar है जो अपनी चमड़ी को साफ करता है, समझे? भूतनी का। और दूसरे नंबर ये, ये जो कह रहा कि जो हनुमान चालीसा पढ़ता है वो कभी बीमार नहीं पड़ता, इसने कभी नहीं पढ़ा, ये कहाँ पहुँच गया? और एक वो कह रहा था, यही कौन कह रहा था, वो मंदिर में जाएंगे तो कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। हाँ, अमीश देवगन, वो वहीं पैदा हुआ था, उसकी डिलीवरी मंदिर में ही थी भूतनी वाले के। जब दर्द उठे तो उसकी माँ मंदिर में गई थी, है वहीं उसका नाल कटा था भूतनी वाले का, समझे? ये ऐसी मानसिकता के लोग। अब ये क्या, इसका मतलब क्या है? ये काय को पड़ा अस्पताल में? अंधाचार्य। और इसका गुरु कौन, इसका चेला कौन है? आप मुझे बताओ कौन है चेला इसका? बागेश्वर चमत्कारी, जो hindurashtra की बात करता है, वो चमत्कार करता है, हनुमान उसके कहने पर। अबे हनुमान को बोला ये अपने गुरु बीमार पड़ा तेरा हॉस्पिटल में, इसे मंत्र मार दे सही हो जाए। है, और ये करता क्या है? ये लुगाई बाज है क्या? ये, ये अंधा है भूतनी का। कोई महिला आ जाए तुरंत चुन्नी डाल देता अंदर, क्या करता है ऐसे ऐसे, और बाहर वो क्या करता है ये? अबे चुन्नी डालने के, तू तो अंधा, तुझे कुछ दिखता ही नहीं, वैसे ही कर लिया कर, चुन्नी डालने की क्या जरूरत है? हैं? ये हरकतें ऐसी ऐसी बुढ़े हो गए, समझे, चला फिरा जाता नहीं, एक हाथ में डंडा पकड़ लेंगे ऐसे चलेंगे। ये कहाँ से आए हैं? काम ना धंधा इनको कोई, हराम की खाने वाले हैं, पाखंडी भिकमंगे, और देश को बर्बाद कर रही। क्या ऐसा राष्ट्र बनेगा? जब तो राष्ट्र नहीं बनना सही हमारा। किसानों के लिए क्यों नहीं पूछा जा रहा? क्योंकि ये पाखंडी पूछ रहे हैं, ढोंगी पूछ रहे हैं। किसान मेहनत कश है, किसान की माताएं बहनें बेटियां, पूरा परिवार खेती में लगता है, तब जाके अनाज उगाता है। अशांति कौन फैलाए हुए है? सरकार। क्योंकि सरकार बदनाम करना चाहती है किसानों को कि जितनी भी दिल्ली के अंदर जो है ये जो जाम लग रहा है या ये सब हो रहा है किसानों की वजह से। भाई किसानों की वजह से नहीं लग रहा है, सरकार जाम करवा रही है। किसान तो शांतिपूर्ण तरीके से आ रहे हैं, अपना धरना प्रदर्शन देंगे और जाम क्यों करेंगे सड़क पे? कि किसानों का समर्थन वही आदमी करेगा जो अनाज खाता है, जो अनाज खाता है या दूध पीता है वो किसानों के समर्थन में आएगा, और जो गोबर खाता है और जो मूत पीता है वो सरकार के समर्थन में होगा। और होता रहे ऐसा, अंधभक्त हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो किसान तो अपने पूरे तन मन धन से आए हैं और छः छः महीने का राशन बांध के आए हैं और यूँ कहते ट्रैक्टर ला रहे हैं। भाई जो संसाधन होगा जिस व्यक्ति के पास वो तो उसी से आएगा। अब प्रधानमंत्री मोदी के पास संसाधन है, हवाई जहाज दे रखा उन्हें अपना अपना पर्सनल विमान है अडानी ने, तो वो तो उससे उड़ रहे हैं। तो भाई इनके पास तो भाई जो उसी से खेती करते हैं, ट्रैक्टर ट्रॉली वही तो है, तो उससे ही आएंगे। अब कहने ट्रैक्टर
ट्रेन बस से आ सकते हैं, ट्रैक्टर लेकर जो आ रहे हैं, ट्रॉली लेकर के आ रहे हैं, ये तो बहुत बड़ा बारदाना लेकर आ रहे हैं, जैसे कि चढ़ाई करते हैं किसी दुश्मन पर।
भाई दुश्मन पे क्या वहाँ क्या बम लेके आ रहे हैं, हथगोले लेके आ रहे हैं? जो अपनी अपनी व्यवस्था लोग क्यों जाते हैं अपनी गाड़ियों गाड़ियों से क्यों जाते हैं भाई, कार से क्यों जाते हैं? जिसके बाद जो व्यवस्था उससे जाएगा। पहले ठेला गाड़ी होती थी, ठेला गाड़ी से लोग आते थे, रथ से आते थे। आज उनके पास ट्रैक्टर है, अपने जो किसान जो है उनके पास यही ताकत है, यही पूंजी है, इसी से लेके चल देते हैं, वो उसी से आएंगे ना। और ट्रैक्टर में उसमें कौन से बम लेके आ रहे हैं? और वो आके जब आएंगे अपने आंदोलन के लिए आ रहे हैं, कोई लड़ थोड़ी रहे, तो सरकार कर रही है गलत काम, जो उनके ऊपर आंसू गैस के गोले छोड़ रही है। ये मंदिर काय के लिए उद्घाटन करा है? इन्होंने सब दुकान बना रखे, एक जगह बना रखी है, सारा पैसा कलेक्ट करके भरना है। और कहाँ है अबू धाबी, जहाँ मुस्लिम एरिया, क्योंकि दमाद उन्हें वहीं मिलेंगे। उनको किसानों क्या कह रहे थे, आतंकवादी हैं, देशद्रोही हैं, और ये कहते खालिस्तानी। अब एक बात बताओ, पूरी दुनिया के नक्शे पे कहीं खालिस्तान का कहीं नक्शा है, आप मुझे बता दो। तो कहाँ से खालिस्तानी? तो खालिस्तान कौन बना रहा है? ये सरकार बनाना चाहती है कि खालिस्तानी आ गए, फिर कहते पाकिस्तानी। बताओ, bharat में पाकिस्तानी किसानों को पाकिस्तानी बताते हैं, देश के किसानों को, और ये बॉर्डर बना देते हैं। ऐसे लगा रहे चाइना से किसान आ रहा है, जैसे पाकिस्तान से किसान आ रहा है, दिल्ली को बॉर्डर बना दिया। सिर्फ दिल्ली bharat रह गया, बाकी और कुछ नहीं है bharat, सब बाकी विदेश हो गया, चाइना और पाकिस्तान हो गया। जो किसान आ रहा है वहां से, कुछ तो ऐसे हैं भूतनी के जो बयान दे रहे हैं। कौन rss के आ गए वहाँ, कह रहे ऐसा करो इन किसानों को तो जलियांवाला कांड की तरह भून दो, ऐसे ऐसे बयान दे रहे हैं। अबे भूतनी के हो, अंग्रेज जो यहाँ रह गए ना 200 वर्ष, जो मौज मस्ती कर गए, उनकी जो अम्मा दादियों के साथ छौंका वो लगा गए, उसकी नाजायज जो पैदा हो गए कीड़े भूतनी के, ये जो खुजली से पैदा है अंग्रेजों की मानसिकता कीड़े, ये कह रहे हैं अगर किसानों के साथ बर्बरता करी और किसानों के साथ जलियांवाला कांड जाते तो हर घर से ऊधम सिंह निकलेगा, भूतनी के हो, ऐसा फिट करेगा बम, समझे, सारा उड़ा देगा सामान वामान जो तुम्हारा भी है। ये देश को बर्बाद करने में लगे हो और कहीं ना कहीं हम पहुंचने वाले हैं। और bharat वाली अगर संसद में अगर जो किसान जमीन का सीना फाड़ के अनाज उगाता है ना, और वही किसान कल अगर बारूद उगाने लगा तुम उड़ा देगा, समझे। खेती करना आती है, और ये समझ लो किसान ऐसे नहीं है, अब तो नौ नौ तो दस दस फुट के गन्ने होने लगे भाई हैं।
लेकिन सरकार ने कीला उगा दिए उनके रास्ते में।
ये ले उगादी उगादन दो, किसान ऐसे नहीं है। उत्तर प्रदेश का भी आ रहा है किसान और दस दस फीट के गन्ने लेके आ रहा है, गांठ वाले गन्ने हैं, समझे? इन पाखंडी ढोंगियों के पिछवाड़े में डाल के ना गन्ना दे के जूस निकाल देगा, मक्खियां भिनभिनाएंगी, भूतनी के भागते फिरेंगे, चाटते फिरेंगे इधर उधर।
नमस्कार, मैं ओमदेव, हम हैं आज दिल्ली में, हमारे साथ हैं नरेंद्र नंदाभाई राजपूत जी। राजपूत जी, क्या लग रहा है, किसान आ रहे हैं पंजाब से, हरियाणा से, लेकिन बॉर्डर पर बहुत ही तनावपूर्ण शांति है, क्या लगता है किसान दिल्ली में एंट्री कर पाएंगे?
तनावपूर्ण भी है और शांति भी है, ये क्या मतलब, ये समझ नहीं आई आपकी बात।
तनावपूर्ण शांति बनी हुई है,
मतलब तनावपूर्ण तो किसने कर रखा है? तनावपूर्ण कर रखा है सरकार ने, और किसान चाहते हैं शांति, मतलब शांति से प्रदर्शन करना चाहते हैं किसान, क्योंकि किसानों ने कोई किले नहीं गाड़ी हैं, किसानों ने कोई बैरिकेड्स नहीं लगाए या उसके सीमेंट की कंक्रीट की दीवारें बनाई नहीं है, और ना ही वो ड्रोन से जो है बम के गोले फेंक रहे हैं या आंसू गैस के गोले फेंक रहे हैं। तो ये कौन फेंक रहा है भाई? जिसने उन्हें आश्वासन दिया, किसने आश्वासन दिया? प्रधानमंत्री ने। तो वो कहाँ जाएंगे? सात रेस कोर्स पे जाएंगे, प्रधानमंत्री से पूछेंगे सवाल। कोई आपसे रोड पे पूछ रहे हैं क्या पब्लिक से पूछ रहे हैं? क्योंकि ये सब जानती है सरकार कि अगर किसान दिल्ली के अंदर प्रवेश हो जाता है और किसान अगर दिल्ली के अंदर आ जाता है तो कहीं ना कहीं दिल्ली वासियों, दिल्ली वासियों का समर्थन मिल जाएगा किसानों को, और दिल्ली वासी साथ हो लेंगे किसानों के, इनका स्वागत करने लगेंगे, फूल मालाएं फैलाएंगे, इनके मतलब राहों में जो है ना फूल बरसा देंगे। दिल्ली वाले सब जान रहे हैं कि किसानों के साथ क्या बर्बरता हो रही है। मैंने फिर कह रहा हूँ, तीन सौ किसान के करीब हैं, तीन सौ किसानों पे हमला बोल दिया, कहाँ? शंभू बॉर्डर पे हैं, कईयों की आंख फूट गई भाई, कईयों की नाक काट दी, किसी के कान फट गए, किसी की टांग टूट गई, मुझे लगता है कुछ तो उसमें अब आज शहीद भी हो गए होंगे, इतनी बुरी स्थिति है। तो किसानों के साथ जो अन्नदाता है, इस देश का भाग्य विधाता है, जो इस देश का पेट भरता है, है उसी किसान को तंग किया जा रहा है।
किसान नहीं है, किसान तो खेत में काम कर रहा है आराम, आराम से, जो असली किसान है। ये तो खालिस्तानी बोले जाते हैं, आंदोलनजीवी बताए गए हैं ये तो।
हाँ, असली नेता है जो इस देश का नेता है, जो क्रांतिकारी है, वो तो बेचारा घर में बैठा है, और जो लुटेरा है, चोर है, दल्ला है, भड़वा है, वो संसद में बैठा है और विधानसभा में बैठा है, समझे नहीं? तो असली नेता तो कहाँ अपने घरों में बेचारा हमारी तरह क्रांति कर रहा है, और जो दल्ला है और भड़वा है वो कहाँ बैठा है? विधानसभा और लोकसभा में या हेलीकॉप्टर में उड़ के। भाई खादर में एक बात बताओ, खादर में इन्होंने मंदिर के लिए कितनी जगह घेर ली है, किसने दे दिया? क्योंकि इनके बाप की जगह है। और जबकि वहाँ वो गरीब है, शोषित आदमी है, जो महिलाएं बेचारी जो खेती करती हैं वहाँ पे इसमें खादर के अंदर, उनको मारा कूटा जाता है, उनकी झुग्गी झोंपड़ियाँ तोड़ दी जाती हैं, है उनके साथ बदतमीजी की जाती है, उनको अधिकार कौन देगा? जिनका ये देश है उनको बर्बरतापूर्ण कार्रवाई करते हैं पाखंडी ढोंगी, और स्वदेशी का नारा देते हैं, स्वयं विदेशी हैं। तो इन विदेशियों से कौन लड़ेगा? विदेशियों से भारतवासी लड़ेंगे, भारत के लोग लड़ेंगे। आज स्थितियां कमजोर हैं, चाहे गांव का गरीब हो, किसान हो, मजदूर हो, है कहीं ना कहीं तानाशाही है इनके शासन में। किसान पूरे तरीके से, किसान महिलाओं को नहीं छोड़ा जा रहा भाई, उनका रेप कर दिया जाता है किसान महिलाओं का। आज हमारे ऑफिस में भी एक आई है, किसान महिला ही है, उनका रेप किया, मतलब पुलिस प्रशासन उनका कोई मदद नहीं कर रहा, वो सिर्फ ये दबाव डाल रहा है कि भाई समझौता कर ले, और समझौते में जो तुझे चाहिए ले ले, मतलब कुल मिला के ये दल्ले हो गए हैं पुलिस वाले भी कि, कि बहन बेटियों की इज्जत लुटवाते हैं और समझौता का अबे भले वो यहीं कोटा खोल लो पुलिस में, थाने में, हैं बहन बेटियों को जो तुम अगवा कर अपनी बहन बेटियां को नहीं बैठाते, वे भूतनी के हो, हैं उनको बैठा लो। और आज किसान आंदोलन और जो कहते हैं किसानों के लिए बहुत कुछ करेंगे और किसानों को सम्मानित करेंगे, किसानों की बहन बेटियों के साथ तो बर्बरता करते हैं। महिला खिलाड़ियों के साथ क्या करा, रेप रेप कर तक करे करने की कोशिश करी गई और छोटी बच्चियों के साथ करा जो पोस्को मामले लगे, उन्हें न्याय नहीं मिला। इन्होंने क्या कहा था, ड्रोन से खेती फसल की मतलब कि हम सुरक्षा करेंगे, ये तो ड्रोन से क्या कर रहे हैं, फसल की रक्षा कर रहे हैं ना, bharat की फसल की रक्षा कर रहे हैं ना नस्ल की, दोनों खतरा है। भारतीय नस्ल और भारतीय फसल दोनों को खतरा है। इनके शासन में ढोंगी पाखंडी विदेशी मानसिकता की नाजायज कीड़े हैं जो अंग्रेज रहे थे ना दो सौ वर्ष।
लेकिन सुधीर चौधरी जो रिपोर्टर हैं टेलीविजन के, वो कह रहे हैं कि यदि एमएसपी दे दी गई और किसानों की मांगें मान ली गई, कर्ज माफ कर दिया गया, तो देश पे कर्जा हो जाएगा, इतना पैसा कहाँ से आएगा?
हाँ तो तुझसे मुजरा करवाएंगे ना भूतनी के, तुझसे मुजरा करवाएंगे तो ये मुजरे वाली लुगाई बनाएंगे, तेरे पे लोग पैसा डालेंगे फिर उससे कर्जा माफ करेंगे। नहीं तो बॉर्डर किस लिए बनाया, किसान ही अन्नदाता है, माई बाप है हमारे देश का, ये अनाज पैदा करता पूरे देश को खिलाता है। हैं ये जितने पुलिस वाले हैं, जितने भी पुलिस में हैं, हैं या जवान है, सेना के जवान, किसकी औलाद है? ये किसानों की तो औलाद है। स्थिति यह है कि बाप बेटों को सामने लड़ाया जा रहा है। कहीं ना कहीं जो दिल्ली में भी है, दिल्ली की पृष्ठभूमि देखें अट्ठानवे परसेंट लोग कहीं ना कहीं कृषि भूमि से ही जुड़े रहे हैं। हैं एक पीढ़ी से पीछे चले जाते, ये भी किसानों की पृष्ठभूमि से जुड़े हैं।
लेकिन सर दिल्ली में इतनी जगह ही नहीं है कि ट्रैक्टर समा जाएंगे, इतने हजारों ट्रैक्टर, सर क्या जरूरत है ट्रैक्टर लाने की दिल्ली में, इतनी जगह ही नहीं है,
जगह क्यों नहीं है भाई? भाई वहाँ तो ने, अरे नेताओं गाड़ियाँ इतनी सारी हैं, हवाई जहाज उड़ रहे हैं, सब कुछ उड़ रहा है, ट्रैक्टर नहीं आ सकते, क्यों नहीं आ सकते?
जाम हो रही है दिल्ली।
और इतनी गाड़ियों के जितने शोरूम खोल रखे हैं, जो हर साल जो है दस साल में और पंद्रह साल में गाड़ियाँ बदल जाती हैं, ये किसने लगाया ठेकेदारी? तो ये भाई किसानों के लिए मनाही है। और ये नेता जो उठाई गिरे दल्ले आ गए हैं, इनके लिए सब जगह इनके हेलीकॉप्टर भी आ जाएंगे, हवाई जहाज भी आ जाएंगे, और इनकी चेली चाली चाट सब आ जाएंगी भूतनी का अय्याश करने के लिए, उनके लिए आ जाएंगे। जगह जगह ओयो खोल दिए, ये कितने खुलवाए भारतीय जनता पार्टी, इनकी मानसिकता वैसी है, कोठे खुलवा दिए हैं हर कॉलोनी में तीन तीन चार चार ओयो, समझे नहीं, ये काम कर रखे हैं। तो देश का जो किसान है देश को खिलाता है, है जो अनाज पैदा करता है उसका बच्चा भूखा मर रहा और चार किलो चावल और चार किलो गेहूं दे रहे हैं। ये कौन है? इनके बाप खेती करके लाता है, चार किलो चावल चार किलो गेहूं दे रहे हैं। सतासी करोड़ लोगों को है भुखमरी के कंगार पे ले आया।
लेकिन मोदी जी ने यह भी कह दिया कि हमने 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाल दिया है।
कौन सी गरीबी रेखा से? कितने हजार को?
25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से अलग कर दिया।
पच्चीस करोड़ कौन है वो? कौन है पच्चीस करोड़? पूछो ना। वो पाखंडवादी मानसिकता के कारपोरेट जगत के और उनके चिल्लर खटमल हैं जो उनकी कंपनियों में काम करते होंगे, समझो। तो देश को लूट रहे हैं, ये उनका पालतू गुलाम है।